हेलो दोस्तों, Jeet Academy 247 में आपका स्वागत है और आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं Weekly Jobs Updates. इस सप्ताह कौन-कौन से इंपॉर्टेंट जॉब वैकेंसीज आई है उसका डिस्कशन इस पूरे वीडियो में करूंगा, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा और बीच में छोड़कर नहीं जाइएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो आइए देखते हैं कौन-कौन से जॉब वैकेंसीज आई है इस सप्ताह जिसको फिल कर सकते हैं अगर एलिजिबल हैं तो। सबसे पहले बात करते हैं आज का डेट है जो फ्रेंड्स है 25 नवंबर 2019। तो फर्स्ट जो वैकेंसीज आई है वो है UPPSC computer assistant online form 2019 से, ठीक है। इसके बारे में देखेंगे क्या-क्या मुख्य डिटेल्स हैं जो जानना चाहिए आपको। उसके बाद सेकंड नंबर जो है Indian navy N I N E T various form 2019 से आई है कि इंडियन नेवी का एक वैकेंसीज आया है, इसके बारे में भी डिटेल्स में देखेंगे। बात करते हैं थर्ड नंबर जो है CBSE various post online form 2019 से निकल करके आई है, जो कि सीबीएसई ने निकाला है और इसके बारे में भी हम लोग देखेंगे। फोर्थ नंबर देखिए CCRAS UDC LDC online form 2019 से निकल करके आई है दोस्तों। Central council for research in Ayurvedic science ने इसको निकाला है। आगे बात करते हैं फिफ्थ नंबर जो है कि UP metro rail various post online form 2019 से निकल करके आई है, जिसके बारे में डिटेल्स देखेंगे। और साथ ही साथ सिक्स नंबर और लास्ट की बात करते हैं तो UPPCL JE junior engineer और सिविल रिक्रूटमेंट 2019 से निकल करके आया है, जो कि Uttar Pradesh power corporation limited ने वैकेंसीज को निकालता है। आइए बारी बारी से देख लेते हैं कौन कौन से वैकेंसीज हैं, क्या-क्या डिटेल्स हैं और क्या इंपॉर्टेंट चीज़ आपको याद रखना है। सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट नंबर की जो है UPPSC computer assistant online form 2019 से। इसमें इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करते हैं, कब से वैकेंसीज बिगिन हुआ है, कब से भरना है। तो एप्लीकेशन बिगिंस का डेट है 15 नवंबर 2019 से स्टार्ट हो चुका है, जॉब वैकेंसीज फिल हो रही है। उसके साथ साथ देखते हैं last date for apply online करने का है वो 11 दिसंबर 2019 तक है, इससे पहले आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट करते हैं पेमेंट की बात है तो 17 दिसंबर 2019 है और लास्ट डेट है कंप्लीट फॉर्म करने का है 16 दिसंबर 2019 तक है। बात करते हैं एग्जाम डेट का नोटिफिकेशन अभी नहीं आया है और एडमिट कार्ड कब अवेलेबल होगा इसका भी नोटिफिकेशन अभी नहीं आए हैं। साथ ही साथ बात करते हैं एप्लीकेशन फीस का और पेमेंट मोड की, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जनरल ओबीसी वालों के लिए वन ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ लग रहे हैं, वही एससी एसटी वालों के लिए सिक्सटी फाइव रुपीज़ है और पीएच कैंडिडेट्स के लिए ओनली ट्वेंटी फाइव रुपीज़ हैं फ्रेंड्स। साथ ही साथ पेमेंट मोड की बात कर लेते हैं तो पे कर सकते हैं examination fee through debit cards, credit cards, net banking और pay the fee through e Mitra. इन सभी माध्यमों से आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। आइए देख लेते हैं और इसमें क्या जानने लायक डिटेल्स है। तो अदर डिटेल्स की बात अगर करते हैं, अदर इंपॉर्टेंट डिटेल्स, जो पोस्ट का नाम है Uttar Pradesh public service commission, जिसका एब्रीविएशन था UPPSC, ठीक है, Uttar public, Uttar Pradesh public service commission, computer assistant recruitment 2019। साथ ही साथ अगर बात करते हैं, यहाँ से देख सकते हैं टोटल पोस्ट की बात करते हैं तो सिर्फ 14 पोस्ट है, लेकिन अगर आप प्रिपरेशन इसका करते हैं और अगर आपका लक भी साथ देता है तो आप इसमें सेलेक्ट हो सकते हैं अगर एलिजिबल हैं तो। बात करते हैं एज लिमिट की, तो 1 जुलाई 2019 तक आपका मिनिमम एज होना चाहिए 18 साल और मैक्सिमम एज की बात करते हैं 40 साल होना चाहिए। और इसमें एक्स्ट्रा रूल, एक्स्ट्रा एज जो रिलैक्सेशन दिया जाता है रूल्स के हिसाब दिया जाएगा। एलिजिबिलिटी की बात करते हैं, आप ten plus two intermediate exam pass होना चाहिए कोई भी बोर्ड से और in India with zero level exam passed. Okay okay उसके बाद बात करते हैं फॉर मोर डिटेल्स के लिए आपको फुल नोटिफिकेशन एक बार देखना पड़ेगा। इसका ऑफिशियल वेबसाइट पर जा करके फॉर्म को, इसका जो नोटिफिकेशन वाला फॉर्म है उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं और उसमें फुल डिटेल्स आप देख सकते हैं। साथ ही साथ इसका ऑफिशियल वेबसाइट की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं इसका ऑफिशियल वेबसाइट जो है वो है U double P S C dot U P dot nic dot in पर। इस पर्टिकुलर वेबसाइट पे जा करके आपको सारा डिटेल्स मिल जाएगा। तो चलिए आगे और देख लेते हैं और इसमें क्या जानने लायक है। सेकंड नंबर्स की बात करते हैं, Indian Navy N I N E T various post online form 2019 से निकल करके आई है, जो कि इंडियन नेवी ने ये वैकेंसीज निकाली है। आइए देखते हैं इसमें डिटेल्स में क्या है। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करते हैं तो देखिए एप्लीकेशन जो बिगिन हो रहा है वो 29 नवंबर 2019 से स्टार्ट हो रहा है और साथ ही साथ लास्ट डेट की बात करते हैं तो ये 19 दिसंबर 2019 तक है। बात करते हैं एग्जाम डेट की तो फरवरी 2020 में हो जाएगा और इसका एडमिट कार्ड जनवरी के लास्ट वीक तक आ जाएंगे एडमिट कार्ड और मेरिट लिस्ट जो इशू होगा उसका नोटिफिकेशन भी जल्द आ जाएंगे। बात करते हैं एप्लीकेशन फीस का और पेमेंट मोड की, तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो जनरल है और ओबीसी है 215 रुपया लग रहा है, एससी एसटी और पीएच और वीमेंस कैंडिडेट्स के लिए भी 215 रुपया ही लग रहे हैं। आप एग्जामिनेशन फ़ी भर सकते हैं, पे कर सकते हैं examination fee through debit cards, credit cards, net banking और ऑफलाइन मोड के माध्यम से भी आप इसको फिल कर सकते हैं। आगे बात करते हैं और भी इसमें इंपॉर्टेंट डिटेल्स की। देख सकते हैं यहाँ पे पोस्ट का फुल जो नाम है, पोस्ट नेम जो है इंडियन नेवी नौसेना भर्ती Indian Navy entrance test I N E T in various branch recruitment 2019। Okay, आगे बात करते हैं इसमें और क्या, टोटल पोस्ट की अगर बात करते हैं 144 है। टोटल पोस्ट कितना है, 144 है। और साथ ही साथ बात करते हैं एज लिमिटेशन का, तो देख सकते हैं 2 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे से लेकर के एक जनवरी, सॉरी, एक जुलाई 2003 तक के बीच में आपका जन्म तिथि होना चाहिए, डीओबी होना चाहिए। आगे बात करते हैं ऑफिशियल वेबसाइट का। आप ऑफिशियल वेबसाइट देख सकते हैं, join Indian navy dot G O V dot in पर जा करके सारे नोटिफिकेशन को भी देख सकते हैं और फॉर्म को फिल भी कर सकते हैं। आगे बात करते हैं और इसमें क्या जानने लायक है, वैकेंसी डिटेल्स की बात करते हैं। देखिए यहाँ पे क्या क्या दिया हुआ है, ब्रांच नेम दिया हुआ है, पोस्ट नेम है, साथ ही साथ टोटल पोस्ट कितना है, उसके बाद जेंडर, एज और एलिजिबिलिटी की बात यहाँ पे कर रहा है। तो पहला जो ब्रांच नेम है फ्रेंड्स वो है एग्जीक्यूटिव ब्रांच का, जिसमें आपका पोस्ट नेम है SSC apart armament inspections cadre N I A C, okay. और इसमें टोटल पोस्ट की बात करते हैं छः है और जेंडर मेल या फीमेल दोनों भर सकते हैं। यहाँ पे डेट दिया हुआ है दो जनवरी उन्नीस सौ छियानवे से लेकर के एक जुलाई 2001 के बीच में आपका डीओबी होना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या है एलिजिबिलिटी, तो क्लास टेन, ट्वेल्थ और इंजीनियरिंग डिग्री होना चाहिए सिक्सटी परसेंट मिनिमम मार्क्स के साथ। ब्रांच इसमें कौन कौन सा है, तो इंजीनियरिंग डिग्री होना चाहिए मैकेनिकल में, इलेक्ट्रिकल में, फिर उसके बाद देख सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स और micro electronics, instrumentations, electronics and communication, electronics and telecommunications, instrumentations and control, control engineering, बहुत सारा ब्रांच है यहाँ पे, प्रोडक्शन, इंडस्ट्रीज, इसको एक बार देख सकते हैं। मैं पीडीएफ भी प्रोवाइड करवा दूंगा, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के पीडीएफ इसका देख सकते हैं, पूरा डिटेल्स आपको पता चल जाएगा, ठीक है। आगे बात करते हैं और भी कौन कौन से इसमें डिटेल्स है, तो यहाँ पे देखिए एक और पोस्ट नेम है उसी में SSC एटीसी के लिए, जिसमें चार पोस्ट है, और SSC ऑब्जर्वर के लिए है जिसमें छः पोस्ट है, SSC पायलट के लिए तीन पोस्ट है, SSC pilot other than MR के लिए छः पोस्ट है, और SSC लॉजिस्टिक के लिए ग्यारह पोस्ट है, SSC एक्स IT के लिए टेन पोस्ट है, और SSC general service hydro centre के लिए थर्टी पोस्ट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बीटेक वालों के लिए वैकेंसी से बीटेक वाले, एमबीए, एमसीए वाले भी कर सकते हैं। इसमें पार्टिकुलर वैकेंसी का ब्रांच भी दिया हुआ है कि कौन-कौन से ब्रांच वाले इसको फिल कर सकते हैं। ओके, आगे बात करते हैं अदर, यहाँ पे देखिए मैकेनिकल, ये है टेक्निकल ब्रांच, सॉरी ये क्या है टेक्निकल ब्रांच के लिए, तो SSC इंजीनियरिंग ब्रांच सर्विस जिसमें छब्बीस पोस्ट है मेल के लिए है, और यहाँ से डेट ऑफ बर्थ दिया हुआ है। इसमें आपको बीई या तो बीटेक डिग्री होना चाहिए सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ, और mechanical, marine, instrumentation, productions, aeronautics engineering, industrial engineering, management, control engineering, aerospace, automobiles, metallurgy and mechatronics instrumentation, ये सारा ब्रांच इसमें है। फिर उसके बाद है SSC electrical branch general service के लिए, तो देख सकते हैं सत्ताईस पोस्ट है मेल कैंडिडेट्स के लिए है, और इसमें भी वही एलिजिबिलिटी दिया हुआ है। फिर एजुकेशन ब्रांच के लिए आप देख सकते हैं SSC एजुकेशन के लिए पंद्रह ब्रांच है मेल कैंडिडेट्स के लिए, और यहाँ पे फर्स्ट क्लास होना चाहिए एमएससी जो कि मैथ्स से होना चाहिए या तो ऑप्शनल रिसर्च होना चाहिए with various physics in BSc और first class in MSc physics, ये सारा डिटेल्स यहाँ पे दिया हुआ है। ठीक है, आगे बात करते हैं और इसमें क्या है, तो थर्ड नंबर की बात करते हैं फ्रेंड्स, ये जो है आपका CBSE various post online form 2019 से निकल करके आया है। इसमें क्या है बताया हुआ, तो डेट की बात करते हैं, इंपॉर्टेंट डेट्स। तो एप्लीकेशन बिगिन जो हो रहा है 15 नवंबर 2019 से हो चुका है और साथ ही साथ लास्ट डेट की बात करते हैं वो सोलह सोलह दिसंबर 2019 तक है। और डेट फॉर फॉर्म करेक्शन करने का 16 दिसंबर 2019 से। एग्जाम डेट का नोटिफिकेशन अभी नहीं आया है और एडमिट कार्ड कब अवेलेबल होगा ये भी अभी डिटेल्स नहीं पता है। आगे बात करते हैं application fees and payment mode की, तो देख सकते हैं यहाँ पे ग्रुप ए वाले का पंद्रह सौ रुपये लग रहे हैं, ग्रुप बी और सी पोस्ट वाले पोस्ट के लिए आठ सौ रुपया लग रहा है और जो कैंडिडेट एस सी एस टी या तो पी एच कैंडिडेट्स हैं उनके लिए कोई पैसे नहीं लग रहे हैं। जितने फीमेल कैटेगरीज हैं उनको भी कोई पैसे नहीं लिया जा रहा है। पेमेंट करने का तरीका वही है, सिंपल सा, क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं, नेट Banking से कर सकते हैं, ऑफलाइन मोड भी यहाँ पे दिया हुआ है, तो ध्यान रखना है। आगे बात करते हैं इसमें और मोर डिटेल्स की बात करते हैं, क्या है इसमें और जानकारियाँ। तो देखिए यहाँ पे पोस्ट नेम की बात करते हैं। पोस्ट नेम में है central board of secondary education, जिसका सीबीएसई का फुल फॉर्म होता है, वेरियस पोस्ट रिक्रूटमेंट 2019 से निकल करके आई है। बात करते हैं टोटल पोस्ट तीन सौ संतावन पोस्ट है और मोर डिटेल्स के लिए आपको फुल नोटिफिकेशन पढ़ना ही पड़ेगा और इसका ऑफिशियल वेबसाइट है जो C B S E dot nic dot in पर है। और साथ ही साथ इंपॉर्टेंट वैकेंसी डिटेल्स की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं वैकेंसी डिटेल्स है। टोटल पोस्ट की बात करते हैं तीन सौ संतावन है। कोड यहाँ पे दिया हुआ है one one nineteen, two nineteen और थ्री नाइनटीन, ये तीनों में कोड में दिया हुआ। पोस्ट नेम है असिस्टेंट सेक्रेटरी ग्रुप ए का, जिसमें चौदह पोस्ट है और एज लिमिटेशन की बात करते हैं मैक्सिमम चालीस साल होना चाहिए, बैचलर डिग्री होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम में और एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। साथ ही साथ सेकंड कोड की बात करते हैं तो असिस्टेंट सेक्रेटरी आईटी के लिए है ग्रुप ए का, जिसमें सात वैकेंसीज है। टोटल मैक्सिमम मार्क जो ईयर्स है यानी कि एज लिमिटेशन है वो चालीस साल है। और इसमें बीई या तो बीटेक वाले जो कि एम या तो एमएससी इन आईटी फील्ड से होना चाहिए, एमसीए भी हो सकते हैं, एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है, तो उनके लिए तो वैकेंसी है। साथ ही साथ बात करते हैं थर्ड नंबर जो एनालिस्ट आईटी ग्रुप ए के लिए 14 पोस्ट है, इसमें अब मैक्सिमम थर्टी फाइव ईयर्स होना चाहिए एज और बीई या बीटेक वाले एमएससी इन आईटी और एमसीए जिनका एक्सपीरियंस है वो इसके लिए फुलफिल कर सकते हैं, भर सकते हैं। आगे बात करते हैं और डिटेल्स इसमें क्या है, तो देखिए कोड नंबर फोर्थ की बात अगर करते हैं तो यहाँ पे junior Hindi translator group B के लिए आठ पोस्ट है, मैक्सिमम आप देख सकते हो थर्टी ईयर्स है। और यहाँ पे बैचलर या तो मास्टर डिग्री इन हो, होना चाहिए हिंदी, इंग्लिश और डिप्लोमा सर्टिफिकेट भी होना चाहिए ट्रांसलेशन का और एक्सपीरियंस के साथ। उसके बाद फिफ्थ नंबर जो कोड है उसमें सीनियर असिस्टेंट ग्रुप सी का है और इसमें 60 पोस्ट है, ठीक है। मैक्सिमम 30 ईयर्स इसका एज लिमिटेशन दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं बैचलर्स होना चाहिए आपका, any stream with computers typing होना चाहिए आपका, 40 वर्ड पर मिनट और कंप्यूटर नॉलेज होने, होना ही चाहिए, बेसिक नॉलेज। 6 नंबर कोड की बात करते हैं, स्टेनोग्राफर ग्रुप सी का जो वैकेंसी है उसमें 25 पोस्ट है और इसमें 18 से लेकर 27 साल एजेज है और इसमें बैचलर डिग्री होना चाहिए एनी स्ट्रीम्स में with stenograph steno typing 80 word per minute in ten minutes, ठीक है। और ट्रांसक्रिप्शंस 50 एम टी एस है इंग्लिश का और उसके बाद 65 एम टी एस है जो हिंदी का कंप्यूटर पर होना चाहिए। तो ये सारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के साथ साथ दिया हुआ वैकेंसी डिटेल्स। आगे बात करते हैं और क्या है, 7 नंबर देखिए कोड में, यहाँ पे 7 नंबर कोड में आप अकाउंटेंट जो है ग्रुप सी के लिए 6 पोस्ट है, मैक्सिमम 30 साल है और बैचलर डिग्री होना चाहिए, साथ ही साथ अकाउंट्स में, ठीक है। और 8वां नंबर पोस्ट जो है कोड है उसके लिए जूनियर असिस्टेंट ग्रुप सी है और 204 पोस्ट है इसमें, मैक्सिमम देख सकते हैं 27 साल से और 10+2 intermediate with computer typing in English 35 और यहाँ से देख सकते हैं वर्ड पर मिनट होना चाहिए, ठीक है, 27। उसके बाद देखिए यहाँ पे अगर बात करते हैं तो 9 नंबर जो है कोड उसमें जूनियर असिस्टेंट ग्रुप सी का है जिसमें 19 पोस्ट है और मार्क्स मैक्सिमम जो 27 साल होना चाहिए एज, बैचलर डिग्री होना चाहिए अकाउंट्स में, कॉमर्स में, एक साल एक्सपीरियंस भी मांग रहा है इसमें। आगे बात करते हैं और क्या है इसमें, देखिए यहाँ पे कैटेगरी वाइज वैकेंसीज दिया हुआ है, आपको पता चल जाएगा यहाँ से क्या दिया हुआ है। यहाँ पे देखिए ये सारे पोस्ट हैं, असिस्टेंट सेक्रेटरी, असिस्टेंट जो है secretary, IT analyst, IT junior Hindi translator, senior stenographer, account junior, ये सारा। और इसमें सब जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, SC, ST और टोटल मिला करके दिया हुआ है। यहाँ पे टोटल याद रखना है तीन सौ सत्तावन पोस्ट है समथिंग, ठीक है। तो अब बात करते हैं और क्या इसमें जानने लायक है। तो फोर्थ नंबर जो वैकेंसीज आया फ्रेंड्स ये है C C R S R A S U D C L D C online form 2019 से निकल करके आया है। देखेंगे इसमें क्या है, तो यहाँ पे पहले इंपॉर्टेंट डेट्स देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट डेट जो हो रहा है 20 नवंबर 2019 से स्टार्ट हो चुका है। लास्ट डेट जो अप्लाई करने का है 19/12/2019 तक है। साथ ही साथ कंप्लीट फॉर्म करने का लास्ट डेट है 19/12/2019। एग्जामिनेशन नोटिफिकेशन नहीं आया है और एडमिट कार्ड का अवेलेबल कब होगा इसका भी डेट नहीं आया है। बात करते हैं एप्लीकेशन फीस का और पेमेंट मोड की। तो देखिए यहाँ पे जनरल ओबीसी के लिए हंड्रेड रुपीज़ लग रहे हैं, एससी एसटी वालों के लिए या तो ईडब्ल्यूएस और फीमेल कैटेगरी जितने भी हैं उन सब के लिए कोई पैसे नहीं लिया जा रहा है। और पेमेंट मोड सिर्फ आप डेबिट कार्ड से कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड से, नेट Banking से ही कर सकते हैं, ऑफलाइन का सुविधा इसमें नहीं दिया गया है। आगे बात करेंगे यहाँ से देख सकते हैं कि अदर इंपॉर्टेंट डिटेल्स की बात करते हैं। यहाँ पे पोस्ट नेम जो है फुल फॉर्म समझ सकते हैं। यहाँ पे central council for research Ayurvedic science जो कि सी सी आर ए एस था, और इसमें central counselling research L D C U D C recruitment निकला है, ठीक है, एल डी सी का और यू डी सी का। तो इसमें देख लेते हैं क्या है। टोटल पोस्ट वनली मात्र छप छिहत्तर, क्या बोल सकते हैं इसको, छियासठ पोस्ट है। और एज लिमिट जो है जो कि उन्नीस उनतीस नवंबर 2019 तक निहित होगा, जिसमें मिनिमम 18 साल है और मैक्सिमम 27 साल है। ओके, आगे बात करते हैं ऑफिशियल वेबसाइट की, तो ये आप C C R S dot nic dot in पर जा करके फॉर्म को फिल कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे कुछ और डिटेल्स दिया हुआ कि कहाँ कहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर होने वाला है, तो आप देख सकते हैं लखनऊ है, दिल्ली है, कोलकाता है, चेन्नई और औरंगाबाद, गुवाहाटी और चंडीगढ़, इन सभी सिटीज़ में एग्जामिनेशंस का सेंटर जा सकता है। इसका फुल नोटिफिकेशन एक बार जरूर देख लीजिएगा। आगे बात करते हैं वैकेंसी डिटेल्स का। यहाँ पे देख सकते हैं पोस्ट दिया हुआ है, पोस्ट का नेम दिया हुआ है general, E W S, O B C, S C, S T और टोटल करके दिया हुआ है, एज लिमिट दिया हुआ है और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया हुआ है। तो अपर डिवीजन क्लर्क यूडीसी जो है उसमें जनरल वालों के लिए एक है, ई डब्ल्यू एस वालों के लिए देख सकते हैं, सॉरी जूनियर जनरल वालों के लिए आठ है, ई डब्ल्यू एस के लिए एक है, ओ बी सी के लिए तीन है, एस सी के लिए एक है और एस टी के लिए भी एक है। टोटल अगर बात करते हैं चौदह है भाई। और इसमें एज 28 से लेकर 27 साल होना चाहिए कि जो कि 19 दिसंबर 2019 तक नहीं होना चाहिए। बैचलर डिग्री होना चाहिए कोई भी स्ट्रीम में रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी इंडिया से। ओके, दूसरा है लोअर डिवीजन क्लर्क एलडीसी जिसको बोलते हैं, इसमें टोटल अब देखिए तो पोस्ट बावन पोस्ट है और इसमें 18 से लेकर के 27 साल एज होना चाहिए और टेन प्लस टू पास होना चाहिए किसी भी बोर्ड में। यहाँ पे देखिए हिंदी और इंग्लिश का टाइपिंग खोजता है, 35 वर्ड पर मिनट होना चाहिए इंग्लिश में और 30 वर्ड पर मिनट होना चाहिए हिंदी में। तो ये है steno lower division clerk LDC का वैकेंसीज का डिटेल्स। आगे बात करते हैं जो फिफ्थ नंबर से सेकंड लास्ट जो वैकेंसीज आई है वो है UP metro rail various post online form 2019। UP metro rail से ये आई है निकल करके वैकेंसीज। साथ ही साथ बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो इंपॉर्टेंट डेट्स आप देख सकते हैं यहाँ पे जो एप्लीकेशन बिगिन हो रहा है वो आपका 22 से नवंबर 2019 से और 23 दिसंबर 2019 तक लास्ट डेट है अप्लाई करने का, और पे कर सकते हैं एग्जामिनेशन फीस उसका लास्ट डेट है 23 दिसंबर 2019 तक। साथ ही साथ एग्जाम डेट का बात करते हैं सीबीटी ते, तेरह जनवरी 2020 तक हो जाएगा और एडमिट कार्ड अवेलेबल जनवरी 2020 में आ जाएंगे। आगे बात करते हैं फ्रेंड्स इसका एप्लीकेशन फ़ीस का और पेमेंट मोड की, तो यहाँ पे देख सकते हैं जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए 590 लग रहा है, वहीं एससी एसटी वालों के लिए दो सौ छत्तीस रुपया लग रहा है। साथ ही साथ पेमेंट मोड की बात करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं आप पे कर सकते हैं examination fee through debit card से, क्रेडिट कार्ड से और नेट Banking और ऑफलाइन माध्यम से भी कर सकते हैं। आगे बात करेंगे अदर डिटेल्स में, तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, पोस्ट का नेम है Uttar Pradesh metro rail corporation Lucknow, Metro various post recruitment 2019। आगे बात करते हैं टोटल पोस्ट एक सौ तिरासी पोस्ट है और एज लिमिट की बात करते हैं जो कि 1 दिसंबर 2019 तक निहित होगा। मिनिमम जो होना चाहिए 21 साल होना चाहिए और मैक्सिमम की बात करते हैं वो आपका 28 साल होना चाहिए और रिलैक्सेशन रूल्स के हिसाब से मिलेगा। ऑफिशियल वेबसाइट की बात करते हैं तो ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे देख सकते हैं क्या है, I M R L C R C L dot C O dot com, ठीक है, इस पर जा करके और डिटेल्स ले सकते हैं। एक बार नोटिफिकेशन फुल देख लीजिएगा। अब वैकेंसी डिटेल्स यहाँ पे देख सकते हैं क्या क्या दिया हुआ वैकेंसी डिटेल्स, तो आप देख सकते हैं कैटेगरीज वाले में, एग्जीक्यूशन कैटेगरीज वाले में दिया हुआ है पोस्ट कोड यहाँ पे दिया हुआ है, 1 से लेकर के 6 तक पोस्ट कोड है और यहाँ पे सब पोस्ट नाम है, जैसे असिस्टेंट मैनेजर हो गया, असिस्टेंट मैनेजर इलेक्ट्रिकल हो गया, assistant manager S N T के हो गया, असिस्टेंट मैनेजर अकाउंट्स का, ये सारे पोस्ट का नाम है, असिस्टेंट मैनेजर एच सी का और असिस्टेंट मैनेजर पब्लिक रिलेशन का। इसमें टोटल पोस्ट दिया हुआ है, सबका अलग अलग पोस्ट है। और डिग्री एलिजिबिलिटी की बात करते हैं तो देखिए यहाँ पे इन तीनों के लिए 1, 2 और 3 जो कोड है उसके लिए बी ई बी टेक होना चाहिए और इंजीनियरिंग फील्ड से। और 6, देखिए फोर्थ नंबर वाले के लिए बात करते हैं इस वाले में, तो ये है सी ए या तो आई सी डब्ल्यू ए डिग्री होना चाहिए। फिफ्थ वाले में देखिए मास्टर डिग्री इन बिजनेस होना चाहिए, M B A in H R, P G D M H R with minimum 60% marks. और सिक्स्थ वाले की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं जो है मास्टर डिग्री होना चाहिए मास कम्युनिकेशन में, जर्नलिज्म में 60% मार्क्स के साथ। तो ये डिटेल्स था। आगे देख लेते हैं और क्या है इसमें। तो यहाँ पे एक नॉन एग्जीक्यूटिव, वो एग्जीक्यूटिव था, यहाँ पे नॉन एग्जीक्यूटिव जो है कैटेगरीज के लिए भी देखिए यहाँ पे कोड दिया हुआ है 1 2 3 4, और इस सभी के लिए देखिए यहाँ पे नेम है, पोस्ट नेम, जैसे जूनियर इंजीनियर जेई सिविल के लिए, जूनियर इंजीनियर जेई इलेक्ट्रिकल के लिए, junior engineer JE and S N T के लिए और पब्लिक रिलेशन असिस्टेंट के लिए, ठीक है। इसमें टोटल पोस्ट की बात भी किया हुआ है, इसमें 58 है, इसकी बात करते हैं 40 है, इसमें 17 और इसमें 4 है। यहाँ पे देख सकते हैं 3 इयर्स डिप्लोमा होना चाहिए इंजीनियरिंग ट्रेड से और इसके बाद बैचलर डिग्री होना चाहिए इन सभी पोस्ट के लिए, ओके। तो ये सारा डिटेल्स है। और देख लेते हैं यहाँ पे और क्या है। तो कैटेगरी वाइज वैकेंसीज आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या है। कैटेगरी वाइज आप सक, 1 से लेकर 5 तक में देख सकते हैं। कैटेगरी वाइज वैकेंसीज आपका है जनरल, E W S, O B C, S C और एस टी, ये सब के लिए आप एक बार स्क्रीनशॉट भी यहाँ से लेकर के चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल यह सब मिला करके एक सौ सतासी वैकेंसीज टोटल आते हैं। आगे बात करते हैं, यहाँ भी है 1 से लेकर 4 तक ले जो है ये, ये वाला दिया हुआ है, ठीक है, नॉन एग्जीक्यूटिव वाले के लिए, non executive N E four, non executive और ई फोर एग्जीक्यूटिव के लिए, ठीक है। तो इसका भी वैकेंसी डिटेल्स कैटेगरी वाइज दिया हुआ है, ठीक है। I hope समझ में आ रहा होगा। आगे बात करते हैं, सिक्स नंबर जो कि लास्ट जो वैकेंसी जो फ्रेंड्स वो है UPPCL JE engineer engineer civil recruitment 2019 है ना, जेई के लिए, जूनियर इंजीनियर के लिए। तो इसमें इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करेंगे तो इंपॉर्टेंट डेट्स में आप देख सकते हैं कि नोटिफिकेशन आउट डेट है वो है 21 नवंबर 2019 और जो एप्लीकेशन बिगिन होगा इसमें अभी टाइम है 5 दिसंबर 2019 से होगा। लास्ट डेट अगर की बात करते हैं तो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं 26 से दिसंबर 2019 तक और लास्ट डेट पेमेंट करने का भी 26 दिसंबर 2019 तक। एग्जाम डेट फरवरी में होगा 2020 में और एडमिट कार्ड अवेलेबल हो जाएगा फरवरी में, ठीक है। आगे बात करते हैं इसमें एप्लीकेशन फीस का एंड पेमेंट मोड की। तो यहाँ से देख सकते हैं जनरल जितने वाले जो है जनरल ओबीसी वाले उनके लिए हज़ार रुपये, एससी एसटी वालों के लिए सात सौ और जो पीएच दिव्यांग जो हैं बच्चे उनके लिए सिर्फ दस रुपये लग रहे हैं। पेमेंट करने का तरीका वही है, आप कैश से भी कर सकते हैं इसमें और डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और ई वॉलेट के माध्यम से नेट Banking के थ्रू भी कर सकते हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं और इसमें क्या जानने लायक है तो मोर डिटेल्स में आप देख सकते हैं यहाँ पे पोस्ट का नाम जो है टोटल देख सकते हैं Uttar Pradesh power corporation limited जो, जो जिसका एब्रीविएशन है यूपीपीसीएल और जूनियर इंजीनियर सिविल और ट्रेनी रिक्रूटमेंट के लिए ये वैकेंसीज निकाली गई है। बात करते हैं और इसमें पोस्ट टोटल कितने हैं तो सिर्फ 33 पोस्ट हैं और एज लिमिट की बात करते हैं जो कि 1 जनवरी 2019 तक होगा, मिनिमम 18 होना चाहिए, मैक्सिमम 40 साल होना चाहिए। साथ साथ बात करते हैं एलिजिबिलिटी के लिए तो उसके लिए है देखिए हाई स्कूल 3 साल डिप्लोमा होना चाहिए और इन सिविल इंजीनियर नॉलेज होना चाहिए आपको हिंदी देवनागरी लिपि का। और साथ ही साथ बात करते हैं ऑफिशियल वेबसाइट की, तो ऑफिशियल वेबसाइट देख सकते हैं यूपी एनर्जी डॉट इन पर जा करके सारा डिटेल्स और भी प्राप्त हो जाएंगे, एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं वहीं से। आगे बात करते हैं वैकेंसी डिटेल्स का, तो यहाँ पे देख सकते हैं कैटेगरी वाइज वैकेंसी डिटेल्स दिया हुआ फ्रेंड्स, जैसे कि जनरल के लिए 16 पोस्ट है, ओबीसी वालों के लिए 6 पोस्ट है और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए 3 पोस्ट है। टोटल जोड़िएगा तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं 5 पोस्ट एससी के लिए, एसटी के लिए 1, टोटल हो गया कितना, 31 पोस्ट इसमें होगा। आप इसका अगर इंटरेस्टेड हैं तो आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट को भी विजिट कर सकते हैं, वहाँ से फुल नोटिफिकेशन पढ़ सकते हैं। तो ये था आज के लिए इतना ही सारा वैकेंसीज निकला हुआ था जो आपको इम्पोर्टेंट लगा होगा ज़रूर, तो आप इसको फिल भी कर सकते हैं। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं और शेयर भी अपने फ्रेंड के साथ कर दीजिए ताकि उन्हें भी जानकारी मिल जाए। अगर वो पीछे हैं तो आप वो भी फॉर्म को भर सकते हैं। कोई सुझाव हो तो कमेंट कीजिए और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं न्यू वीडियोज़ में, तब तक के लिए गुड बाय।